दोस्तों, रोमन साम्राज्य का शानदार स्मारक Colosseum Italy का है। Colosseum ये एक रोमन साम्राज्य का शानदार स्मारक है। इस गगनचुंबी इमारत को दुनिया में Colosseum आज भी बहुत प्रभावशाली है। साथ में ये एक रोमन साम्राज्य की शक्ति और क्रूरता का प्रतीक है। इस Colosseum के निर्माण की शुरुआत सन 72 डीसी में सम्राट वेस्पियन के काल में हुई थी और सम्राट Titus के काल के दौरान सन 80 डीसी में निर्माण पूरा हुआ। Gladiators प्रतियोगिताएं, पशु शिकार, फांसी, प्रसिद्ध लड़ाइयां और हर तरह के चश्मे के पुनः अधिनियम के लिए इन कोलोसियस का इस्तेमाल किया जाता था। कोलोसियस में 75,000 तक दर्शकों के बैठने की व्यवस्था थी। दर्शकों को सूरज की किरणों से बचाने के लिए एक मखमली थी जो एक जाली की तरह थी जो डोर से बंधी हुई थी, जिसके बीच में एक छेद था। अखाड़ा जो आजू बाजू से रेत से भरा हुआ था। इस भूमिगत रचना को ह्योप्योगियम कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये एक अखाड़े के रूप में पवित्र स्थान था जहां पर खिन्न शहीदों ने अपनी जान देकर इस Colosseum की रोमन पोप और अभिजाति लोगों के द्वारा होने वाली हानि से बचाया था। अपने महलों और चर्च के लिए करना चाहते थे। उदाहरण के तौर पर सेंट पीटर और सेंट लेटेरल के कैथेड्रल, पल्जो वेनेजिया और ट्रिबेरस की नदी की रक्षा, सभी ने एक सुविधाजनक खदान के रूप में Colosseum का शोषण किया। इस लूट और साथ में भूकंप और आग की वजह से Colosseum का 2/3 हिस्सा नष्ट हो चुका है। आज का जो Colosseum है वो मूल Colosseum का केवल एक छोटा सा भाग है जिसे हम केवल एक अवशेष समझते हैं। आखिरकार रोमन साम्राज्य में लगभग 250 अखाड़े रह गए थे। अखाड़े और उससे संबंधित शो रोमन संस्कृति के प्रतीक थे। ये कहने में कोई आश्चर्य नहीं होगा। तो दोस्तों, शेयर करें और इम्प्रेस करें अपने दोस्तों को। कल फिर हाजिर होंगे एक नए मिस्टीरियस वीडियो के साथ।